नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, बालों की नेचुरल ब्यूटी के लिए आज हम आपको हेयर टिप्स बता रहे हैं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि सुंदर काले एवं चमकदार बाल नारी की सुंदरता में चार चांद लगा देते हैं। पुराने समय में बालों के रख रखाव एवं निखार के लिए नारियां अनेक तरीके इस्तेमाल में लाती थीं, जिनसे बाल वास्तव में ही काले, घने, मजबूत और चमकदार बनते थे। आज के युग में कई तरह के साबुन और अन्य चीज़ों को बालों की सार संभाल के लिए प्रयोग में लाया जाने लगा है। इनसे बाल पोषक तत्व हासिल करने के स्थान पर समय से पूर्व टूटकर गिरने लगते हैं, साथ ही सफ़ेद होने लगते हैं। इस हमारे व्यू में हम अपने सुनने वालों को बालों के रख रखाव के बारे में कुछ ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ दे रहे हैं, जिन्हें इस्तेमाल करने के बाद आप अपने बालों को सुदृढ़, काले और चमकदार बना सकते हैं। सबसे पहले खट्टी दही में चुटकी भर फिटकरी मिला लीजिए, साथ ही थोड़ी सी हल्दी भी मिला लीजिए। इस मिश्रण को सिर के बालों में लगाने से सिर की गंदगी तो दूर होती ही है, साथ ही सिर में फैला संक्रमण भी दूर होता है। इस क्रिया को करने से सिर के बाल निखर जाते हैं। बालों को धोने के बाद गोलाकार कंघी से बालों में भली प्रकार से ब्रश करना चाहिए। इसके बाद सिर के बालों की जड़ों में उंगली घुमाते हुए अपना हाथ ऊपर से नीचे की ओर फिराएं। ऐसा करने से आपके बाल हमेशा मुलायम बने रहेंगे। हफ्ते में कम से कम एक बार अपने सिर के बालों में जैतून के तेल की मालिश अवश्य करनी चाहिए। ऐसा करने से सिर के बाल सफ़ेद होना बंद होकर के मजबूती पाते हैं। धूल और प्रदूषण के प्रभाव से सिर के बाल रूखे और बेजान से हो जाते हैं। इनसे छुटकारा पाने के लिए हमेशा अच्छे शैम्पू से बालों को धोना चाहिए और अच्छा हेयर टॉनिक लगाना चाहिए। कुदरती साधनों के इस्तेमाल से बालों को सुंदर बनाया जा सकता है। बालों को अच्छी तरह धोने के बाद बालों में ताज़ी मेहंदी पीसकर लगानी चाहिए। कुछ वक्त बाद बालों को पानी से धो लेना चाहिए। हफ्ते में एक बार बालों में तेल की मालिश जरूर करनी चाहिए। ऐसा करने से बालों की बेहतर कसरत हो जाती है और सिर में खून का दौरा भी सुचारू रूप से हो जाता है। भूल कर भी अपने सिर के बालों के साथ ज़्यादा एक्सपेरिमेंट ना करें। ऐसा करने से बाल कमज़ोर होकर असमय टूटने लगते हैं। बालों की साफ सफाई में लापरवाही न बरतें। याद रखें कि पसीना बालों की जड़ों में पहुंचने पर बालों को नुकसान पहुंचाता है। इससे बचने के लिए हफ्ते में कम से कम दो बार बालों की सफाई ज़रूर करें। बालों में अक्सर रूसी की समस्या उत्पन्न हो जाया करती है, जिससे बाल बेजान होकर टूटने लगते हैं। इससे छुटकारा पाने के लिए सबसे पहले बालों में अच्छी तरह से तेल लगा लें, फिर गर्म पानी में भींगे तौलिए से बालों को भाप दें। ऐसा करने से बालों की रूसी ख़त्म हो जाती है। प्रयोग में लाई गई चाय की पत्ती को थोड़े से पानी में उबाल लें। इसके ठंडा होने पर इसे बालों में लगाएं। हफ्ते में कम से कम एक बार इस क्रिया को ज़रूर करें। इस क्रिया को करने से बाल मजबूत हो जाते हैं।
इसके अलावा कुदरती साधनों के इस्तेमाल से बालों को सुंदर बनाया जा सकता है। बालों को अच्छी तरह धोने के बाद बालों में ताज़ी मेहंदी पीसकर लगानी चाहिए। कुछ वक्त बाद बालों को पानी से धो लेना चाहिए, इससे बाल हेल्दी और मुलायम बनते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए बालों को हेल्दी रखने के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।